AJAY SIR क्लास में। अगर आप लोगों ने हमारे channel target with AJAY SIR को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों में इसे फटाफट शेयर कर दें और वीडियो के अंत तक बने रहें। आज हम ब्रह्मांड एवं सौर तंत्र तथा पृथ्वी की संरचना के बारे में प्रश्नों को देखेंगे। फटाफट आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए और वीडियो के अंत तक बने रहिए। फटाफट आप लोग इसे शेयर कर दें। फिर चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है लेकिन बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपके पास वीडियो शीघ्रता से पहुंच जाए। और अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं target with AJAY SIR channel को तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ठीक है, चलते हैं बिना देर किए पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, मौसम बदलने का क्या कारण है? मौसम बदलने का क्या कारण है? ऑप्शन ए, पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना एवं सूर्य के चारों ओर घूमना। ऑप्शन बी है, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना। ऑप्शन सी है, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना व अपने अक्ष पर झुका होना। ऑप्शन डी है, पृथ्वी का अपनी धुरी पर चक्कर लगाना व अपने अक्ष पर झुका होना। फटाफट कर दीजिए इसका राइट आंसर। तीस सेकेंड का टाइम है आपके पास। मौसम बदलने का मुख्य कारण क्या है? पृथ्वी का अपने धुरी पर घूमना एवं सूर्य का चक्कर लगाना, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना। ऑप्शन सी, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना व अपने अक्ष पर झुका होना। ऑप्शन डी, पृथ्वी का अपनी धुरी पर चक्कर लगाना व अपने अक्ष पर झुका होना। फटाफट करें राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है option C. Option C is the right. पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना व अपने अक्ष पर झुका होना। ठीक है, मौसम परिवर्तन में सबसे बड़ा योगदान जो है वो पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुका होना है और दूसरा कारण पृथ्वी का अपने धुरी पर घूमना। ठीक है, अक्ष पर झुका होना और घूमना, ये दो बहुत ही महत्वपूर्ण कारण है जो मौसम बदलने में भूमिका, मौसम बदलने के रोल में भूमिका निभाते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। अगर सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी एक चौथाई कम हो जाए तो सबसे अधिक संभावना किस बात की होगी? अगर सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी एक चौथाई कम हो जाए तो सबसे अधिक संभावना किस बात की होगी? ऑप्शन ए, पृथ्वी सूर्य में गिर जाएगी। ऑप्शन बी, पृथ्वी जलकर भस्म हो जाएगी। ऑप्शन सी, हमारे वर्ष की अवधि कम हो जाएगी। ऑप्शन डी, पृथ्वी अंतरिक्ष में उड़ जाएगा। फटाफट करें इसका राइट आंसर। अगर सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी एक चौथाई कम हो जाए तो सबसे अधिक संभावना किस बात की होगी? ऑप्शन ए, पृथ्वी सूर्य में गिर जाएगी। ऑप्शन बी, पृथ्वी जलकर भस्म हो जाएगी। ऑप्शन सी, हमारे वर्ष की अवधि कम हो जाएगी। ऑप्शन डी, पृथ्वी अंतरिक्ष में उड़ जाएगा। फटाफट कर लें इसका राइट आंसर।
और आपका समय सीमा समाप्त होता है अब। चल, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, हमारे वर्ष की अवधि कम हो जाएगी। ठीक है, यदि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी एक चौथाई कम कर दी जाए तो सूर्य के चारों ओर घूमने वाली पृथ्वी की कक्षा छोटी हो जाएगी। फलतः पृथ्वी पर दिन जो 365 दिन का वर्ष होता है वो कम हो जाएगा, क्योंकि पृथ्वी की कक्षा छोटी हो जाने पर वह सूर्य से वर्तमान दूरी भी कम हो जाएगी, जिससे पृथ्वी की गति बढ़ जाएगी और यह दूरी वो कम समय में पूरी कर लेगी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, हमारे वर्ष की अवधि कम हो जाएगी। फटाफट आप लोग आंसर करते रहिए, सारे प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है और प्लीज वीडियो के अंत तक रहिएगा, किसी को छोड़ कर नहीं जाना है। ठीक है, और हमने नाम लेना इसलिए छोड़ा है ताकि आपको टाइम मिल जाए। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, आपका टाइम नुकसान ना हो। पृथ्वी पर मरुभूमि होने की संभावना अधिक रहती है। ठीक है, पृथ्वी पर मरुभूमि अथवा मरुस्थल भूमि होने की संभावना सबसे प्रबल रहती है। ऑप्शन ए शून्य अंश अक्षांश के पास, ऑप्शन बी तेईस अंश अक्षांश के पास, ऑप्शन सी पचास अक्षांश के पास, ऑप्शन डी सत्तर अंश अक्षांश के पास। बहुत ही आसान प्रश्न है, फटाफट कर लीजिए राइट आंसर, सभी लोग राइट आंसर करेंगे इसका। बहुत ही आसान प्रश्न है। पृथ्वी पर मरुभूमि होने की संभावना अधिक रहती है, शून्य अंश अक्षांश के पास, ऑप्शन बी तेईस अंश अक्षांश के पास, ऑप्शन सी पचास अंश अक्षांश के पास, ऑप्शन डी सत्तर अंश अक्षांश के पास। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी तेईस अंश अक्षांश के पास। ठीक है, पृथ्वी पर मरुभूमि जलवायु का विस्तार पंद्रह से तीस अंश अक्षांश के पास हुआ है या होता है। ठीक है, तीस अंश, पंद्रह से तीस अंश अक्षांश के आसपास मरुभूमि आपको ज्यादा से ज्यादा देखने को मिलेगी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, और आप लोग प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, कोई बीच में छोड़ के ना जाए। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। पृथ्वी के चारों ओर घूमने वाले कृत्रिम उपग्रह के बाहर गिराई गई गेंद, पृथ्वी के चारों ओर घूमने वाले कृत्रिम उपग्रह के बाहर गिराई गई गेंद, ऑप्शन ए सूर्य पर चली जाएगी, ऑप्शन बी चंद्रमा पर चली जाएगी, ऑप्शन सी पृथ्वी पर गिरेगी, ऑप्शन डी पृथ्वी के पारित उपग्रह के समान आवर्तकाल के साथ उसी के कक्षा में घूमती रहेगी। अगर कोई भी गेंद कृत्रिम उपग्रह सिमुलेटेड सैटेलाइट से बाहर गिराई जाएगी तो उसके साथ कौन सी क्रिया होगी? सूर्य पर चली जाएगी, चंद्रमा पर चली जाएगी, ऑप्शन सी पृथ्वी पर गिरेगी, ऑप्शन डी पृथ्वी के पारित उपग्रह के समान आवर्तकाल के साथ उसी के कक्षा में घूमती रहेगी। फटाफट करें इसका राइट आंसर, काफी बार पूछा गया प्रश्न है।
और इसका राइट आंसर है option D, option D is the right. ठीक है, पृथ्वी के चारों ओर घूमने वाले कृत्रिम उपग्रह से बाहर गिराई गई गेंद उसी के कक्षा में चक्कर काटने लगेगी। ठीक है, उसी के कक्षा में पृथ्वी का चक्कर काटने लगेगी। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। पृथ्वी ग्रह की संरचना में मेंटल के नीचे क्रोड, यहाँ पे क्रोड है, ठीक है, क्रोध हो गया है, ये क्रोड निम्नलिखित में से किस एक से बना है? पृथ्वी ग्रह की संरचना में मेंटल के नीचे क्रोड अथवा कोर निम्नलिखित में से किस एक से बना है? Option A aluminium, option B chromium, option C लौह, ऑप्शन डी सिलिकॉन। फटाफट करें इसका राइट आंसर, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पृथ्वी पर ग्रह की संरचना, पृथ्वी ग्रह की संरचना में मेंटल के नीचे क्रोड निम्नलिखित में किस एक से बना है? एल्यूमिनियम, क्रोमियम, लौह या सिलिकॉन। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी लौह। ठीक है, लौह से। पृथ्वी की संरचना में कठोर आंतरिक कोर यानी इनर कोर एवं मेंटल के मध्य लोहा और निकेल संयुक्त रूप से पाए जाते हैं। लगभग 2260 किमी की लिक्विड लेयर बनी हुई है लोहे और निकेल की। 2260 किमी तक लोहे और निकेल की द्रवित यानी लिक्विड लेयर बनी हुई है, जिसे आउटर कोर कहते हैं, जिसे बाहरी क्रोड भी कहते हैं, आउटर कोर कहते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही आसान प्रश्न है। 22 अप्रैल को, 22 मार्च को ऑप्शन सी, 7 अप्रैल को ऑप्शन डी, 7 मार्च को। फटाफट करें इसका राइट आंसर। एक ब-, वह एक वर्ष में एक बार मनाया जाता है, ठीक है, और यह मनाया जाता है पर्यावरण संरक्षण के लिए। पर्यावरण संरक्षण के लिए विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। काफी लोगों ने सही आंसर दिया, लगभग सभी का सही आंसर है। 22 अप्रैल को, 22 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व पृथ्वी दिवस। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बृहस्पति ग्रह के चंद्रमाओं की खोज निम्न में से किस एक के वैज्ञानिक ने की थी? बृहस्पति ग्रह के चंद्रमाओं की खोज निम्न में से किस एक वैज्ञानिक ने की थी? फटाफट कीजिए राइट आंसर। संजना आपका लेट हो रहा है आज। Option A Newton, option B Galileo, option C Kepler, option D Copernicus. फटाफट करें इसका राइट आंसर। बृहस्पति ग्रह के चंद्रमाओं की खोज निम्न में से किस एक वैज्ञानिक ने की थी? Option A Newton, option B Galileo, option C Kepler, option D Copernicus. और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी।
गैलीलियो ने गैलीलियो ने की थी, ठीक है। बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह आपको पता ही होगा। वर्तमान में इसके 79 उपग्रह हैं, उन्यासी उपग्रह हैं जो अभी तक खोजे जा चुके हैं, ठीक है। और इनमें सबसे पहले खोजे गए चार ग्रहों को, जो सबसे पहले चार ग्रह खोजे गए थे, उन्हें गैलीलियन उपग्रह कहते हैं। गैलीलियन उपग्रह याद रखिएगा, जो पहले चार ग्रह खोजे गए थे, उपग्रह खोजे गए थे, उन्हें गैलीलियो उपग्रह, गैलीलियन उपग्रह कहते हैं। और इसकी खोज 1610 में 1610 में गैलीलियो गैलीली गैलीलियो गैलीलियो गैलीलेई, इनका पूरा नाम है, ने की थी 1610 ईस्वी में 1610 ईस्वी में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। सबसे भारी ग्रह कौन सा है? बहुत आसान प्रश्न है, सबको इसका आंसर पता होगा। सबसे भारी ग्रह कौन सा है? फटाफट कीजिए right answer. Option A Brihaspati, option B Shukra, option C Pluto, option D Shani. फटाफट कर लें इसका राइट आंसर। सौर मंडल का सबसे भारी ग्रह, सॉरी, सबसे भारी ग्रह कौन सा है? Option A Brihaspati, option B Shukra, option C Pluto, option D Shani. और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए बृहस्पति। सबका राइट आंसर बृहस्पति। जितने भी आंसर दिए हैं सबका राइट है। बृहस्पति सबसे भारी ग्रह है, सौर मंडल का सबसे भारी ग्रह बृहस्पति है और इसका व्यास बहुत ही ज्यादा है, एक लाख बयालीस हजार नौ सौ चौरासी किमी, एक लाख बयासी हजार नौ सौ चौरासी किमी इसका व्यास है, ठीक है। और एक चीज और इसके बारे में बता दें, बृहस्पति सौर मंडल का सर्वाधिक तेज गति से घूर्णन करने वाला भी बृहस्पति ग्रह है, ठीक है। सबसे तेज गति से, सौर मंडल का सबसे तेज गति से परिक्रमा करने वाला या घूमने वाला ग्रह भी बृहस्पति ही है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही आसान प्रश्न होगा ये भी। सूर्य के गिर्द एक परिक्रमा के लिए निम्न में से कौन सा एक ग्रह अधिकतम समय लेता है? सूर्य का एक परिक्रमा के लिए निम्न में से कौन सा ग्रह अधिकतम समय लेता या लेती है? Option A Prithvi, option B Brihaspati, option C Mangal, option D Shukra. फटाफट करें इसका राइट आंसर। सूर्य के गिर्द एक परिक्रमा के लिए निम्न में से कौन सा एक ग्रह अधिकतम समय लेता है? Option A Prithvi, option B Brihaspati, option C Mangal, option D Shukra. फटाफट करें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बृहस्पति। बृहस्पति सबसे अधिक समय लेता है, ठीक है, क्योंकि यह लगभग 11.86 वर्ष, 86 वर्ष लेता है एक चक्कर लगाने में, जबकि पृथ्वी सबको पता है तीन सौ पैंसठ पॉइंट टू फाइव, यही टू फाइव चार वर्ष में एक हो जाता है, जिसको लीप वर्ष कहते हैं, और ये दिन हो जाता है तीन सौ छाछठ का। तो तीन सौ पैंसठ पॉइंट दो पाँच वर्ष लेता है, दो सौ दो पाँच दिन लेता है। और मंगल, मंगल आपका लेता है छह सौ छियासी पॉइंट नाइन एट डेज, ठीक है, नाइन एट डेज। और आपका शुक्र लेता है तीन सौ, सॉरी, दो सौ चौबीस पॉइंट सिक्स एट डेज। इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन से ग्रह के सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह अथवा चंद्र हैं? निम्नलिखित में से किस ग्रह के सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह अथवा चंद्रमा है? ऑप्शन ए बृहस्पति के, ऑप्शन बी मंगल के, ऑप्शन सी शनि के, ऑप्शन डी शुक्र के। देखते हैं कितने लोग सही आंसर करते हैं, काफी लोग गलत आंसर करेंगे, पूरी संभावना है। फटाफट करें इसका राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन से ग्रह के सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह अथवा चंद्रमा? ऑप्शन ए बृहस्पति, बी मंगल, शनि, सी ऑप्शन डी शुक्र। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी शनि के। ऑप्शन सी शनि के सर्वाधिक चंद्रमा या प्राकृतिक उपग्रह हैं, क्योंकि इनके हैं बयासी। शनि के बयासी प्राकृतिक उपग्रह अथवा चंद्रमा है, जबकि बृहस्पति का भी मैंने बताया 79 है, बृहस्पति के 79 है, याद रखिएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। शनि सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में डैश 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 लेता है कितना समय? शनि सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? ऑप्शन ए 18.5 वर्ष, ऑप्शन बी 36 वर्ष, ऑप्शन सी 29.5 वर्ष, ऑप्शन डी चौरासी वर्ष। बहुत ही आसान प्रश्न है। शनि सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 29.5 वर्ष लेता है। शनि ऐसा सैटर्न, ठीक है, शनि अथवा सैटर्न सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में 29.5 वर्ष का समय लेता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। टाइटन सबसे बड़ा, बड़ा चंद्रमा या उपग्रह है। टाइटन सबसे बड़ा चंद्रमा या उपग्रह है। ऑप्शन ए मंगल का, ऑप्शन बी शुक्र का, ऑप्शन सी बृहस्पति का, ऑप्शन डी शनि का। फटाफट करें इसका राइट आंसर। टाइटन सबसे बड़ा, सबसे बड़ा चंद्रमा या उपग्रह किसका है? मंगल का, ऑप्शन बी शुक्र का, ऑप्शन सी बृहस्पति का, ऑप्शन डी शनि का। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी शनि का। शनि सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है और इसके उपग्रहों की संख्या भी हमने बताया बयासी है। और टाइटन इसका सबसे बड़ा उपग्रह है इस, और टाइटन का व्यास है इक्यावन सौ पचास किमी, इक्यावन सौ पचास किमी इसका व्यास है, रेडियस है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
यूरेनस सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा में डैश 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 लेता है। यूरेनस अथवा अरुण अरुण सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा कितने दिन में पूरा करता है? ऑप्शन ए चौरासी वर्ष, ऑप्शन बी छत्तीस वर्ष, ऑप्शन डी अट्ठारह वर्ष, ऑप्शन डी अड़तालीस वर्ष। फटाफट करें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है, यूरेनस ग्रह सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा करने में चौरासी पॉइंट जीरो सेवन, चौरासी पॉइंट जीरो सेवन वर्ष का समय लेता है, जबकि यह अपने अक्ष पर, यह अपने अक्ष पर 17.2 घंटों में एक चक्कर पूरा कर लेता है। 17.2 घंटा में यह एक चक्कर अपने अक्ष पर पूरा कर लेता है, जबकि पृथ्वी को 24 घंटे लगते हैं। ठीक है, पृथ्वी को 24 घंटे लगते हैं, जबकि ये 17.2 घंटे में पूरा कर लेता है, पृथ्वी से भी कम समय लेता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह है। सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह है। Option A Neptune, option B Jupiter, option C Mars, option D Saturn. फटाफट करें इसका राइट आंसर। सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह है। Option A Neptune, option B Jupiter, option C Mars, option D Saturn. फटाफट करें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए नेपच्यून अथवा वरुण। ठीक है, नेपच्यून अथवा वरुण सबसे ठंडा ग्रह है। ठीक है, सबसे ठंडा ग्रह है और इसका तापमान 228 डिग्री सेल्सियस माइनस में है। इसका तापमान 228 डिग्री सेल्सियस माइनस में है। सबसे ठंडा ग्रह है वरुण, नेपच्यून सबसे ठंडा ग्रह है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। मानव ने चंद्रमा पर पहला कदम रखा था। बहुत ही आसान प्रश्न है, सबको पता होगा। मानव ने चंद्रमा पर पहला कदम कब रखा था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिरपन में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ तिरसठ में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ इकहत्तर में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनहत्तर में। फटाफट करें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है option D. Option D is the right. चंद्रमा पर मानव ने उन्नीस सौ उनहत्तर में कदम रखा था, बीस जुलाई, बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को, उन्नीस सौ उनहत्तर को। और ये मिशन पूरा किया था किसने? अपोलो 11 ने। अपोलो ग्यारह द्वारा भेजे गए तीन लोग तीन लोग भेजे गए थे अपोलो 11 में, ठीक है? अपोलो 11 से तीन लोग भेजे गए थे, जिनका नाम, जिसमें नील आर्मस्ट्रांग थे, माइकल कॉलिन्स थे और एडविन एल्ड्रिन जूनियर थे। एड, एडविन एल्ड्रिन जूनियर सम्मिलित थे। याद रखिएगा, इन तीन लोगों में से मात्र दो लोगों ने ही चंद्रमा पर कदम रखा था, नील आर्मस्ट्रांग और एडविन एल्ड्रिन। तीसरे व्यक्ति ने यानी कि माइकल कोलिंस ने कदम नहीं रखा था। तीन लोग गए थे अपोलो 11 से, जो अमेरिका का मिशन था, उसमें से दो लोगों ने कदम रखा 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। Sea of tranquillity, sea of tranquillity कहां पर है? ऑप्शन ए पृथ्वी पर, ऑप्शन बी सूर्य पर, ऑप्शन सी जुपिटर पर, ऑप्शन डी चंद्रमा पर। बहुत ही आसान प्रश्न है और ये कई बार पूछा गया है, कई बार पूछा गया प्रश्न है। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहां पर स्थित है? अभी एमपी पीसीएस 2018 में पूछा गया था, एमपी पीसीएस 2018 में। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहां पर स्थित है? Option A Prithvi, option B Surya, option C Jupiter, option D चंद्रमा पर। फटाफट करें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है option D, sea of tranquillity चंद्रमा पर स्थित है। और यह एक काला धब्बा है जो हमें खुली आंख से भी दिखाई देता है, काला धब्बा जिसको हम चांद पे दाग भी कहते हैं, ठीक है। ये धब्बे को हम सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहते हैं। और याद रखिएगा, नील आर्मस्ट्रांग और एडविन एल्ड्रिन ने जो 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को कदम रखा था वो इसी पर रखा था, ठीक है, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी पर ही रखा था, काले धब्बे पर ही कदम रखा था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। चंद्रमा के धराल पर, धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते क्योंकि चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते क्योंकि चंद्रमा पर उनके कान काम करना बंद कर देते हैं। ऑप्शन बी, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है। ऑप्शन सी, चंद्रमा पर वे विशेष प्रकार के अंतरिक्ष सूट पहने रहते हैं। ऑप्शन डी, चंद्रमा पर ध्वनि बहुत ही मंद गति से चलती है। फटाफट करें इसका राइट आंसर। बहुत ही आसान प्रश्न है, बहुत ही आसान प्रश्न है। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। बहुत ही आसान प्रश्न, बी, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है और ध्वनि को चलने के लिए, ध्वनि के संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, ठीक है, किसी माध्यम की आवश्यकता होती है और माध्यम के रूप में वायुमंडल होता है पृथ्वी पर, जो चंद्रमा पे उपस्थित नहीं है। अगर चंद्रमा पे उपस्थित होता तो हम आम, आम लोग बात कर सकते हैं, इसलिए ध्वनि को कोई भी माध्यम नहीं मिल पाता, इसलिए एक दूसरे से बात करना संभव नहीं है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, बहुत ही आसान प्रश्न होगा।
और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इसे दोस्तों में शेयर कर दें, ठीक है, फटाफट। और वीडियो के अंत तक बने रहें, बीच में छोड़ के न जाइएगा आप लोग, क्योंकि सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर जो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। बेमेल को चुनिए, इसमें से ऑडमैन को चुनना है आपको। ऑप्शन ए मंगल मार्स, ऑप्शन बी बुध मरकरी, ऑप्शन सी चंद्रमा मून, ऑप्शन डी पृथ्वी अर्थ। बहुत ही आसान प्रश्न है, सब लोग इसका राइट आंसर कर देंगे। निम्नलिखित में से कौन सा बेमेल है, कौन एक है जो मेल नहीं खाता? Option A Mangal, option B Budh, option C चंद्रमा, ऑप्शन डी पृथ्वी। फटाफट करें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी चंद्रमा, क्योंकि ये यानी मंगल, बुध और पृथ्वी ये हैं ग्रह, ठीक है, ये ग्रह हैं, जबकि चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है, ठीक है। बहुत ही आसान प्रश्न था। तीनों ग्रह हैं जबकि चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है। यह मैच नहीं खाता, यह मैच नहीं खाता, ठीक है। ये तीनों ग्रह सूर्य का परिक्रमा करते हैं जबकि चंद्रमा करता है पृथ्वी की परिक्रमा, ठीक है। बहुत ही आसान प्रश्न है, काफी लोगों ने सही आंसर दिया है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। ब्लू मून परिघटना होती है, ब्लू मून परिघटना होती है ऑप्शन ए जब एक ही माह में दो पूर्णिमा हो, ऑप्शन बी जब एक कैलेंडर वर्ष में दो लगातार माहों में चार पूर्णिमाएँ हो, ऑप्शन सी जब एक ही कैलेंडर वर्ष में तीन बार एक ही माह में दो पूर्णिमाएँ हो, ऑप्शन डी उपयुक्त में से किसी से भी नहीं। बहुत ही आसान प्रश्न है, आंसर करें आप लोग इसका। ब्लू मून परिघटना कब होती है? जब एक ही माह में दो पूर्णिमाएँ होती हैं, जब एक कैलेंडर वर्ष में दो लगातार माहों में चार पूर्णिमाएँ हों, ऑप्शन सी जब एक ही कैलेंडर वर्ष में तीन बार एक ही माह में दो पूर्णिमाएँ, ऑप्शन डी उपयुक्त में से किसी से भी नहीं। और इसका राइट आंसर है, जैसा कि आप लोगों ने दिया है, सभी लोगों ने सही आंसर दिया है, option A. Option A is the right, जब एक ही माह में दो पूर्णिमा हो, ठीक है। नासा के अनुसार ब्लू मून परिघटना वह परिघटना है जब किसी एक माह में दो पूर्णिमाएँ लगातार हो जाएँ, ठीक है। दो पूर्णिमाएँ लगातार अगर एक ही माह में हो जाती हैं तो नासा के अनुसार इसे ब्लू मून की घटना कहते हैं। और याद रखिएगा, बहुत ही बढ़िया महत्वपूर्ण चीज, यह दो से ढाई वर्ष में एक बार होता है। टू से टू पॉइंट फाइव वर्ष में एक बार ब्लू मून की घटना घटित होती है। याद रखिएगा, अभी पीसीएस 2016 में पूछा गया था कि ब्लू मून की घटना कितने वर्ष में घटित होती है, तो दो से ढाई वर्ष, दो भी आंसर में रहे आप उसको टिक कर सकते हैं, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले शैल के छोटे टुकड़ों के समूह को क्या कहते हैं? मंगल और बृहस्पति के कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले शैल के छोटे टुकड़ों के समूह को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए उल्का, ऑप्शन बी धूमकेतु, ऑप्शन सी उल्का पिंड, ऑप्शन डी क्षुद्र ग्रह। फटाफट करें इसका राइट आंसर, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। मंगल और बृहस्पति कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले शैल के छोटे टुकड़े के समूह को क्या कहते हैं? उल्का, ऑप्शन बी धूमकेतु, ऑप्शन सी उल्का पिंड, ऑप्शन डी क्षुद्र ग्रह। फटाफट करें इसका राइट आंसर, बहुत ही आसान प्रश्न है। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी क्षुद्र ग्रह। ठीक है, मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर क्षुद्र ग्रह परिक्रमा करते हैं। ठीक है, और इनका व्यास, जो भी क्षुद्र ग्रह, इनका व्यास लगभग 1000 किमी तक बड़ा होता है, 1000 किमी तक ये बड़े होते हैं। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर जो काफी महत्वपूर्ण होगा। और आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज वीडियो के अंत तक बने रहें, वीडियो को लाइक कर दें और आपके पास कोई भी ग्रुप हो तो प्लीज ग्रुप में वीडियो को शेयर कर दें। ठीक है, और हमेशा वीडियो के अंत तक बने रहें क्योंकि ये चैनल आपका अपना है, इसे आगे बढ़ाने में हमारा और अपना सहयोग करें। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। शून्य अंश अक्षांश तथा शून्य अंश देशांतर अवस्थित है। शून्य अंश अक्षांश तथा शून्य अंश देशांतर अवस्थित है। ऑप्शन ए अटलांटिक महासागर में, ऑप्शन बी आर्कटिक महासागर में, ऑप्शन सी हिंद महासागर में, ऑप्शन डी प्रशांत महासागर में। फटाफट करें इसका राइट आंसर, बहुत ही आसान प्रश्न है, फटाफट आंसर करें इसका। शून्य अंश अक्षांश तथा शून्य अंश देशांतर अवस्थित है अटलांटिक महासागर में, ऑप्शन बी आर्कटिक महासागर में, ऑप्शन सी हिंद महासागर में, या फिर ऑप्शन डी प्रशांत महासागर में। फटाफट करें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए अटलांटिक महासागर में। शून्य अंश अक्षांश तथा शून्य अंश देशांतर अटलांटिक महासागर में अवस्थित है। ठीक है, और यह अफ्रीका के पश्चिम भाग में स्थित गिनी की खाड़ी, अफ्रीका के पश्चिमी भाग में स्थित गिन्नी की खाड़ी में होता है, गिन्नी की खाड़ी में उपस्थित है। ठीक है, और यह ये आपस में मिलते हैं, ठीक है, शून्य अंश और शून्य अंश देशांतर गिन्नी की खाड़ी में मिलते हैं, ठीक है। और यह गिन्नी की खाड़ी अटलांटिक महासागर अथवा अंध महासागर भी इसे कहते हैं, अटलांटिक महासागर को, ठीक है। अटलांटिक महासागर अथवा अंध महासागर में स्थित है। गिन्नी की खाड़ी अंध महासागर में अवस्थित है और यहीं पे शून्य अंश अक्षांश और शून्य अंश देशांतर आपस में मिलते हैं और ये अफ्रीका में स्थित है, अफ्रीका के पश्चिमी भाग में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित नगरों में से कौन सबसे उत्तर में अवस्थित है? बहुत ही आसान प्रश्न है। निम्नलिखित नगरों में से कौन सबसे उत्तर में अवस्थित है? Option A Beijing, option B New Delhi, option C New York, option D Rome. बहुत ही आसान प्रश्न है और अभी हाल ही में पूछा गया था यूपी पीसीएस में। निम्नलिखित नगरों में से कौन सा सबसे उत्तर में अवस्थित है? Option A Beijing, option B New Delhi, option C New York, option D Rome. फटाफट करें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी रोम। रोम सबसे उत्तर में अवस्थित है। एक बार हम आपको बता दे रहे हैं, बीजिंग 39.55 मिनट नॉर्थ में अवस्थित है और नई दिल्ली आपका 28.28 डिग्री 38 मिनट नॉर्थ में अवस्थित है। न्यूयॉर्क 40 डिग्री 45 नॉर्थ में अवस्थित है और रोम आपका 41 डिग्री चौवन मिनट पर अवस्थित है। याद रखिएगा नॉर्थ में, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, रोम सबसे उत्तर में अवस्थित है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। मात्र तीन प्रश्न बचे, आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दें और हमेशा वीडियो के अंत तक बने रहें, बीच में छोड़ के न जाएँ। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। जब ग्रीनविच में मध्याह्न है, एक जगह का स्थानीय समय पांच बजे सायं है, निम्नलिखित में से वह कौन सा यामोत्तर है जिस पर उपयुक्त जगह अवस्थित है? जब ग्रीनविच में मध्याह्न हुआ है, ठीक है, और एक जगह का स्थानीय समय पांच बजे का सायं है, तो निम्नलिखित में से वह कौन सा यामोत्तर है जिस पर उपयुक्त जगह अवस्थित है? बहुत ही आसान प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न भी है, यूपी पीसीएस 2018 में पूछा गया था। फटाफट करें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है option A. Option A is the right, 24 degree 4 minute. ठीक है, प्रश्न के अनुसार जब ग्रीनविच में मध्याह्न होता है और एक जगह का स्थानीय समय पांच बजे सायं है, इसका अर्थ है कि उस स्थान का समय ग्रीनविच के समय से आगे है, अर्थात वह स्थान पूर्व में स्थित है, अर्थात वह स्थान पूर्व में स्थित है और समय का पांच घंटे का अंतर है, समय में पांच घंटे का अंतर है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर जो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होगा।
किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार होता है। बहुत ही आसान प्रश्न है, फटाफट राइट आंसर करें। किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार होता है ऑप्शन ए देशांतर, लॉन्गिट्यूड, ऑप्शन बी अक्षांश, लैटिट्यूड, ऑप्शन सी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, ऑप्शन डी प्रधान मध्याह्न रेखा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, फटाफट इसका राइट आंसर कर दें। और बिहार पीसीएस में ये कई बार पूछा गया है, ठीक है। किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार होता है ऑप्शन ए देशांतर रेखा, ऑप्शन बी अक्षांश रेखा, ऑप्शन सी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, ऑप्शन डी प्रधान मध्याह्न रेखा। और इसका राइट आंसर, आपका समय सीमा समाप्त हुआ और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी प्रधान मध्याह्न रेखा। प्रधान देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय देशांतर अथवा ग्रीनविच देशांतर के नाम से भी जाना जाता है और यह रेखा इंग्लैंड के ग्रीनविच स्थित रॉयल ऑब्जर्वेटरी से गुजरती है, ठीक है। और शून्य अंश देशांतर पर स्थित इसी रेखा द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मानक समय का निर्धारण किया जाता है, ठीक है। इसी रेखा के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मानक समय का निर्धारण किया जाता है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होगा और इस सेशन का आखिरी प्रश्न होगा, ठीक है। आप पूरा वीडियो देख के जाएं, कल का टॉपिक भी देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है, किसी एक क्षण निम्नलिखित में से किस एक में घड़ी का समय अन्य तीन नगरों के घड़ी के समय के समान नहीं होता? किसी एक समय में निम्नलिखित नगरों में से किस एक नगर में घड़ी का समय अन्य तीन घड़ी के समय से अलग होगा? Option A London, option B Lisbon, option C Accra Ghana, option D Addis Ababa Ethiopia. बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर। निम्न तीन में तीन के समय से किसी एक का समय मैच नहीं कर रहा है, वो कौन सा है? किसी एक क्षण निम्नलिखित नगरों में से किस एक में घड़ी का समय अन्य तीन नगरों के घड़ी के समय के समान नहीं होता? Option A London, option B UK, option B Lisbon Portugal, option C Accra Ghana, option D Addis Ababa Ethiopia में है। फटाफट करें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है option A, option A is the right, ठीक है। Sorry option D D D, sorry option D Addis Ababa, ठीक है। लंदन, लिस्बन और अक्रा समान समय है क्योंकि ये तीनों जीएमटी पर स्थित हैं, तीनों जीएमटी पर स्थित हैं, जबकि इथियोपिया की राजधानी पूर्वी देशांतर पर स्थित है, मध्याह्न रेखा पर स्थित नहीं है। और इनके समय का दो घंटा चौंतीस मिनट का अंतर है। दो घंटा चौंतीस मिनट का अंतर है इन तीन और आदिश बाबा अबाबा इथोपिया में, ठीक है। ये आखिरी प्रश्न था। सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण से आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज आप एक बजे दोपहर ज्योग्राफी के टेस्ट में, शाम को सात बजे हिस्ट्री के टेस्ट में और ग्यारह बजे आप कॉमन साइंस के टेस्ट में आ सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण सारे के सारे होते हैं। अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर है आप उस पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और ये कल का टॉपिक नहीं है, एक्चुअली कल का टॉपिक मिस हो गया है, हम आपको कल का टॉपिक बता दे रहे हैं, विषुवत रेखा और भूमध्य रेखा। कल का टॉपिक होगा विषुवत रेखा अथवा भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा, ठीक है, और पृथ्वी की उत्पत्ति, पृथ्वी की उत्पत्ति, पृथ्वी की उत्पत्ति आदि से प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। पृथ्वी की उत्पत्ति आदि से प्रश्न पूछे जाएंगे। आप सब इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, रिवीजन कर लीजिएगा। कल मिलते हैं एक बजे इसी समय पर महत्वपूर्ण 25 क्वेश्चन के साथ। आप सबसे रिक्वेस्ट है जाते जाते वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों को प्रोत्साहित कर दें हमारे चैनल पे आने के लिए। Thanks for watching, have a good day, love you all.